एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हमारे साथ है मशूर पेस्ट रीडर स्वामी जगनलाथ नमस्ते स्वामी जी स्वागत है आपका स्वामी जी सबसे पहले तो हमें ये बताईए कि ये फेस रीडिंग होती क्या है और क्या ये किसी भी तरह से एस्टोलेजी से रिलेटेड है जी हाँ ये रिलेटेड है परंतु इसका जो शास्त्र है और शास्त्र के अनुसवारी है जिवन में जब कोई कन्या या कोई पुत्र पैदा होता है तो ये शास्त्र बहुत पहले से ही आया हुआ है परन्तु ये अभी अभी समय के अनुसार वो अभी सब लोगों को दिख रहा है जैसे कि कोई किसी का चैरा देख के भविश्य बोलना वो सस्य महत्वपून है जैसे आपका चैरा देख के मैं बोल सकता हूँ कि आपका भविश्य क्या है परन्तु ये जो चैरा देखना है वो कुंडली के हिसाब से ही देखना पड़ेगा किसी के ग्रह कहां पे है किसी का शुक्र कहां पे है और कहां जाने वाला है आगे या कुछ होने वाला है आपके साथ वेदिक शास्त्र से देखने गए तो एस्टोलोजी और फेस रीडिंग एक ही साथ में आता है परन्तु उसका देखने का तरीका जो आता है वो कुंडली के हिसाब से ही हम लोग उसका वरणन करते हैं परन्तु फेस रीडिंग जो हे वो एस्टोलोजी के हिसाब से ही आपका गरह या किसी का भी गरह किस हिसाब से बेट अवा है, किस घर में बेटा हुआ है उस हिसाब से हम लोग ये फ्यूचर उसका प्रेडिक करते हैं लेकिन यह जो शास्त्र है वो ऐस्ट्रोजी ही है इसके अंदर बहुत सरे चीज है जैसे फेस रेडिंग में पहला आता है मस्तक उसके बाद में आता है नेत्र उसके बाद में आता है आपके गाल उसके बाद में आता है आईब्रो और आपके सबसे important चीज है आपके बोल, जिस time आप बोलते हो, कैसे बोलते हो, कैसा करना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस विचार में पड़े हुए हो, उस हिसाब से हम face reading करते आते हैं और D2H पे सबस्क्राइब करें, जोतिश दुनिया